हेलो स्टूडेंट, आज हम इस वीडियो में Exchange rate theory के अंदर Interest Rate Parity Theory को विद एग्जांपल डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली बात तो एक्सचेंज रेट होता क्या है, तो एक्सचेंज रेट दो कंट्रीज़ की जो करेंसीज होती हैं उनको कन्वर्ट करते हैं। जब हम एक करेंसी को दूसरे करेंसी से कन्वर्ट करते हैं तो जिस रेट पे कन्वर्जन होता है ना उसी को हम क्या कहते हैं, एक्सचेंज रेट कहते हैं। तो दो कंट्रीज़ के बीच के एक्सचेंज रेट को डिटरमाइन करने के लिए कि क्या होना चाहिए, किस रेट पर ये कन्वर्जन होना चाहिए, बहुत सारी थ्योरीज प्रपाउंड की गई। तो जिसमें से purchasing power parity theory, balance of payment theory, mint parity theory, IRP theory, IFA theory, ये सारी थ्योरीज हैं, राइट। तो जो कंट्रीज़ के बीच में ये एक्सचेंज रेट मूव करता है ना, या एक्सचेंज रेट जो डिसाइड होता है वो कई फैक्टर्स के थ्रू डिटरमाइन होता है। पर उनमें से जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो हमारा होता है इंटरेस्ट रेट और होता है इन्फ्लेशन रेट। ये दो ऐसे इंपॉर्टेंट फैक्टर हैं जिनके बेसिस पे ही हमारे एक्सचेंज रेट डिसाइड होते हैं। और इन दोनों फैक्टर्स के बेसिस पे तीन सबसे इंपॉर्टेंट थ्योरीज को प्रोपाउंड किया गया। वो तीन इंपॉर्टेंट थ्योरीज कौन कौन सी हैं? Purchasing power parity theory, interest rate parity theory, international Fisher's effect theory. और बेसिकली यही वो थ्योरीज हैं जिस जो आपके एग्जाम्स में जनरली पूछी जाती हैं। तो ये जो थ्योरीज हैं और ये जो दोनों इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं, ये थ्योरीज इन दोनों इंपॉर्टेंट फैक्टर्स के बीच में रिलेशनशिप को बताते हुए एग्जिस्ट हुई हैं। तो ये जो रिलेशनशिप बताते हुए एग्जिस्ट हुई हैं और ये जो थ्योरीज प्रपाउंड हुई उनको हम एक डायग्राम डायग्राम के थ्रू देख लेते हैं। तो जैसे एक्सचेंज रेट, राइट, इसको हम ट्रायंगल के बेसिस पे इस पूरी थ्योरीज को और इन फैक्टर्स को डिसाइड करेंगे कि कौन सी थ्योरी किन किन फैक्टर्स के बीच में रिलेशनशिप बताती है, राइट। तो एक्सचेंज रेट हमारा हो गया, तीन कॉर्नर्स हमारे क्या हो गया, एक एक्सचेंज रेट हो गया, एक हमारा क्या हो गया इन्फ्लेशन रेट हो गया, और नेक्स्ट क्या हो गया हमारा इंटरेस्ट रेट हो गया। ये तीन वो दो ये वो फैक्टर हो गए जिनके बेसिस पे हम क्या डिसाइड करने वाले हैं, एक्सचेंज रेट, इन्फ्लेशन रेट और इंटरेस्ट रेट। और ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है रेट के लिए, राइट। तो एक्सचेंज रेट और इन्फ्लेशन रेट के बीच में, इनके बीच में रिलेशनशिप को बताते हुए जो थ्योरी एग्जिस्ट करती है वो हमारी कौन सी कहलाती है, purchasing power parity theory, triple P theory, जिसको हमने ऑलरेडी वीडियो में डिस्कस कर रखा है, है ना। तो परचेजिंग पावर पैरिटी थ्योरी किसके बीच में रिलेशनशिप बताती है, इन्फ्लेशन रेट और एक्सचेंज रेट के बीच में, कि इन्हीं के बेसिस पे एक्सचेंज रेट कैसे डिसाइड होता है। वहीं पे इंटरेस्ट रेट और एक्सचेंज रेट के बीच में जो थ्योरी रिलेशनशिप एग्जिस्ट करती है वो हमारी कौन सी होती है, Interest Rate Parity Theory. मतलब Interest Rate Parity Theory कहती है कि एक्सचेंज रेट जो आप डिसाइड करने वाले हैं ना, वहाँ पे इंपॉर्टेंट फैक्टर कौन सा है हमारा, इंटरेस्ट रेट। इंटरेस्ट रेट को ध्यान में रखिए और उसके बाद हमारा एक्सचेंज रेट डिसाइड होगा। क्लियर है। और वहीं पे जो फिशर इफेक्ट थ्योरी है वो किन के बीच के रिलेशन को बताती है, इंटरेस्ट रेट और इन्फ्लेशन रेट को मेज़र करते हुए वो क्या डिसाइड करती है, एक्सचेंज रेट डिसाइड करती है। तो वो थ्योरी हमारी फिशर इफेक्ट थ्योरी हो गई। तो एक जनरली आपको पता होना चाहिए कि एक्सचेंज रेट में इनमें से कोई भी थ्योरी हो तो इन थ्योरीज में यही वो इंपॉर्टेंट फैक्टर है जिनके बीच में ये रेट डिसाइड होने वाला। परचेजिंग पावर पैरिटी के लिए इन्फ्लेशन हो गया, इंटरेस्ट रेट के लिए इंटरेस्ट हो गया, और फिशर्स के लिए इंटरेस्ट और इन्फ्लेशन के बीच बात ही आपका एक्सचेंज रेट होगा। तो अब हम बात करते हैं कि Interest Rate Parity Theory होती क्या है, करेक्ट।
तो देखिए पैरिटी थ्योरी मतलब इक्वालिटी की बात करते हैं। पैरिटी मतलब क्या है? इक्वालिटी। तो Interest Rate Parity Theory. तो पहली बात तो जो हमने डायग्राम से देखा वो क्या हो गई कि भाई Interest Rate Parity Theory क्या करती है, रिलेशनशिप बताती है हमारी इंटरेस्ट रेट के बीच में और एक्सचेंज रेट के बीच में। तो जब दो कंट्रीज़ का जो इंटरेस्ट रेट है ना, वो इंटरेस्ट रेट को ध्यान में रखते हुए ही हम क्या डिसाइड करते हैं, उनके बीच का एक्सचेंज रेट डिसाइड करते हैं। तो ये थ्योरी जो है मेन, अ, क्या कहती है कि जो फॉरवर्ड और स्पॉट एक्सचेंज रेट रहता है, फॉरवर्ड रेट और स्पॉट एक्सचेंज रेट, इन दोनों के बीच में, इन दोनों रेट के बीच में जो डिफरेंस होता है ना, वो हमेशा इक्वल होना चाहिए, राइट। अब देखिए आप, आप जब मार्केट में ट्रेड कर रहे हैं, क्योंकि ये सारे के सारे ट्रेडिंग के लिए ही होते हैं, और एक्सचेंज, अगर एक्सचेंज रेट की बात करें तो हम कर ही क्यों रहे हैं, क्योंकि हमारा फॉरेन एक्सचेंज में एक्सपोजर है। फॉरेन एक्सचेंज में एक्सपोजर होने का मतलब क्या है, या तो हम इन्वेस्टमेंट करते होंगे एक कंट्री से दूसरी कंट्रीज़ में, तो जब करेंसी इन्वेस्ट करेंगे तो करेंसी कन्वर्ट करनी पड़ेगी, या हम बिजनेस करते होंगे तो कहीं ना कहीं हमारा फॉरेन एक्सचेंज में एक्सपोजर है, राइट। तो ऐसे ही जब एक्सपोजर होगा तो हम क्या करेंगे, हम इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए एक्सचेंज रेट को फिक्स करेंगे और उसी के बेसिस पे हमारा डेरिवेटिव भी काम आता है। तो कहीं ना कहीं याद रखिएगा कि फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, ये जो हमारे कॉन्ट्रैक्ट्स होते थे ना डेरिवेटिव में, वो हमें इस एक्सपोजर्स में काम आते हैं। मतलब ये एक्सचेंज रेट जो होगा या फॉरेन एक्सचेंज में जो भी हमारा एक्सपोजर है, जो भी है, उसके रिस्क को ख़त्म करने के लिए ये कॉन्ट्रैक्ट्स हम लेते हैं। ये जितने भी डेरिवेटिव के कॉन्ट्रैक्ट्स आपने देखे हुए थे। तो ये कहता क्या है कि भाई जो फॉरवर्ड और स्पॉट एक्सचेंज रेट है, आज जो आपका एक्सचेंज रेट चल रहा है और फ्यूचर में मतलब कि आप दो तीन महीने के बाद का जो भी कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो, ये जो दो तीन महीने के बाद जो एक्सचेंज रेट डिसाइड होने वाला है, वो जो एक्सचेंज रेट है, उन दोनों के बीच का डिफरेंस हमेशा इक्वल होना चाहिए। किसके बीच में? इंटरेस्ट रेट के बीच में। दो कंट्रीज़ का जो इंटरेस्ट रेट है उनके बीच में जो डिफरेंस होता है वो डिफरेंस हमेशा इक्वल होना चाहिए उन कंट्रीज़ के फॉरवर्ड और स्पॉट एक्सचेंज रेट के बीच के डिफरेंस से। Is it clear? तो याद रखिएगा, और फॉर्मूला भी यही, यही जो थ्योरी है ना, यही जो मेन है, यही इसी के बेसिस पे पूरा तो फॉर्मूला फ्रेम होता है कि फॉरवर्ड और स्पॉट एक्सचेंज रेट के डिफरेंस हमेशा इक्वल होंगे दो कंट्रीज़ के बीच में जो इंटरेस्ट रेट चल रहा होगा उसके डिफरेंस में, राइट। कंट्री ए में क्या इंटरेस्ट रेट चल रहा है, कंट्री बी में, और दोनों इंटरेस्ट रेट के बीच का डिफरेंस इक्वल होगा किसके डिफरेंस के बराबर, फॉरवर्ड और स्पॉट एक्सचेंज रेट के बराबर। यही बात पैरिटी हो गई, इक्वालिटी, एक्सचेंज रेट की इक्वालिटी, फॉरवर्ड और स्पॉट एक्सचेंज रेट की इक्वालिटी और इंटरेस्ट रेट की इक्वालिटी। क्लियर है? तो ये क्या कहता है, Interest Rate Parity जो है बेसिकली क्या नोशन है इसका कि आर्बिट्रेज नहीं होना चाहिए, no arbitrage in the foreign exchange market, कोई भी आर्बिट्रेज नहीं होना चाहिए। और आपको पता है कि आर्बिट्रेज है क्या चीज़। आर्बिट्रेज बेसिकली होते क्या है कि ये आ, करते क्या है कि बिना मतलब अपना पैसा कोई इन्वेस्ट नहीं करेंगे, जो प्राइसेस में एक मार्केट से दूसरे मार्केट में जो प्राइसेस में डिफरेंस है ना, उससे ये प्रॉफिट कमाते हैं। मतलब जिस मार्केट में प्राइस कम है वहाँ से खरीदेंगे और जिस मार्केट में प्राइस ज़्यादा वहाँ पर सेल करेंगे, एक जगह से उठा के दूसरी जगह सेल करते हैं, साइमल्टेनियसली इनका काम होता है।
यहाँ बाय का ऑप्शन डालते हैं, वहाँ परचेज़ का डालते हैं एक साथ। तो ये बाय परचेज़ करते हैं एक साथ, और क्यों कर पाते हैं? क्योंकि डिफरेंस रहता है, और जब ये प्राइस में डिफरेंस रहता है तो उसी से ये प्रॉफिट कमाते हैं। तो Interest Rate Parity हमसे क्या कहता है कि भाई डिफरेंस होना ही नहीं चाहिए, इक्वल होना चाहिए, जिससे कि आर्बिट्रेज को कोई फ़ायदा मिले ना। और आपको याद रहे, आप याद रखिए जब आर्बिट्रेज के प्रोसेस को आप, क्योंकि इतना डिटेल आप न्यूमेरिकली अगर यहाँ पे नहीं कर रहे होंगे, इस एम बी ए वगैरह कोर्स में आप इतना न्यूमेरिकल डिटेल में नहीं करते हैं, तो ऐसे सिनेरियो में आप इस प्रोसेस को जब नहीं कर रहे हैं, पर अगर आप मैथमेटिकली इस प्रोसेस को बहुत ज़्यादा डिटेल में करेंगे तो आप देखेंगे कि आर्बिट्रेज वो पर्सन है जो वाकई में इक्वालिटी भी ला देता है। क्योंकि अगर आर्बिट्रेज है तो कहीं ना कहीं बाद में जाके आप इक्वालिटी पे ही आओगे, पर यह है कि उतने टाइम पीरियड में ना आपका मार्केट बहुत अलग तरीके से रन करने लगता है, आर्बिट्रेज एक ज़्यादा प्रॉफिट कमाने लगता है, जो कि सही नहीं होता है। इसीलिए जितने भी रेट बनाए जाएँ, चाहे वो डेरिवेटिव में हो चाहे एक्सचेंज में हो, जब भी कोई थ्योरीज दी जाती है रेट को डिसाइड करने के लिए, तो उस थ्योरी का फोकस क्या होता है? इक्वालिटी होता है। Is it clear? तो सारी थ्योरीज किस पे बात करती हैं? इक्वालिटी की बात करती हैं। तो यहाँ पे ये चीज़ें हमारी क्या हो गई, क्लियर हो गई। अब जो भी इन्वेस्टर्स होते हैं हमारे, है ना, चाहे आप इन्वेस्टर्स की बात करिए या फिर कोई भी फॉरेन जो भी मतलब एक्सचेंज में या इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बिजनेस में रहता है, बिजनेसमैन है, तो वो जो क्या करता है, वो जो डिफरेंस होता है हमारे इंटरेस्ट रेट के बीच में ना, उनमें क्या करता है, प्रॉफिट कमाने की सोचता है। तो बात यही कही जाती है कि भाई कोई भी इन्वेस्टर हो या कोई भी इस तरह का बिजनेसमैन हो, ये इन इंटरेस्ट रेट के बीच में जो डिफरेंस है ना, उससे प्रॉफिट ना कमा सके, है ना, चाहे वो फॉरेन एक्सचेंज को अपना एसेट मान रहा हो या फिर वो इन्वेस्टमेंट कर रहा हो, मतलब या तो करेंसी उसके पास अपनी एज एन एसेट के फॉर्म में है, भाई मैं बिजनेसमैन हूँ, मेरे पास बहुत सारे डॉलर की करेंसी रिसीव हुई और मैंने उसको एज इट इज़ रख ली है, ठीक है, तो मेरे पास एज अ डॉलर डॉलर है तो वो मेरी एसेट्स हो गई। अब उसको मैं फ्यूचर में इन्वेस्ट करूँगी या उसको कन्वर्ट करूँगी, फिर अपनी कंट्री की करेंसी में इन्वेस्ट करूँगी, कुछ भी करूँगी, पर मेरे पास वो फॉरेन एक्सचेंज का एसेट्स है ना, फॉरेन करेंसीज है एसेट्स के फॉर्म में। और या मैं एक इन्वेस्टर हूँ कि मैं दूसरी कंट्रीज़ की करेंसीज में इन्वेस्ट करती हूँ और फिर बाद में उसको कन्वर्ट करके अपनी कंट्रीज़ की करेंसी में ले आते हैं। तो इनका कहने का मतलब आप किसी भी तरीके से काम कर रहे हो, चाहे आप एसेट्स के फॉर्म में रखते हो, चाहे इन्वेस्टमेंट के फॉर्म में रखते हो, कुछ भी रखते हो, पर बात क्या है कि कभी भी इंटरेस्ट रेट के बीच में डिफरेंस नहीं होना चाहिए। आपका एक्सचेंज रेट ऐसा होना चाहिए कि डिफरेंस इक्वल कर जाए। क्लियर है? तो इसी वजह से इस इनके ये जो कॉन्सेप्ट है कि investor can not seek to profit from the difference between the interest rate using foreign exchange as an assets और वे टू इन्वेस्ट। मतलब फॉरेन करेंसीज को चाहे वो उनके एसेट के फॉर्म में या इन्वेस्टमेंट के पर्पज से कैसे भी इसका इस्तेमाल करके वो इंटरेस्ट रेट के डिफरेंस से प्रॉफिट ना कमा सके, ये इनका मेन एम होता है। इसीलिए बोलते हैं नो आर्बिट्रेज, राइट। और इसी प्रॉस्पेक्ट की वजह से इसका नाम क्या है, assets approach to exchange rate determination. इसको इस तरह से भी कहा जाता है कि ये क्या है, एसेट्स अप्रोच है एक्सचेंज रेट को डिटरमाइन करने का। क्लियर है? तो Interest Rate Parity जब हम कैलकुलेट करते हैं तो वहाँ पे इंपॉर्टेंट एक चीज़ हमारी आती है, forward premium and forward discount. ये बहुत बड़ा रोल प्ले करती है, फॉरवर्ड प्रीमियम और फॉरवर्ड डिस्काउंट। और फॉरवर्ड प्रीमियम और फॉरवर्ड डिस्काउंट निकालने के फॉर्मूले भी हैं। क्लियर है?
जैसे प्रीमियम है, फॉरवर्ड प्रीमियम, प्रीमियम का मतलब क्या होना, ज़्यादा, और फॉरवर्ड है तो आप इसका फॉर्मूला इस तरह से याद रख सकते हैं कि forward minus spot rate divided by spot multiply by hundred और मल्टीप्लाई बाई ट्वेल्व डिवाइड बाई एन, ये मतलब मंथ के लिए हो गया, ट्वेल्व डिवाइड बाई एन, तीन महीना चार महीना, तो एन क्या हो गया, तीन महीना हो गया, ट्वेल्व बाई एन, ये हो गया। तो वहीं डिस्काउंट की बात जब कर लेते हैं तो डिस्काउंट मतलब समझ लीजिए फॉरवर्ड कम है तो आप क्या कर देंगे, इस, इसका मतलब स्पॉट ज़्यादा होगा, तो आप ऐसे फॉर्मूला कर देंगे spot minus forward divide by forward multiply by hundred multiply by twelve by N, twelve by N आपका मंथ का है और मंथ नहीं है तो मल्टीप्लाई बाई वन मतलब ईयर हो गया, फिर कुछ करना ही नहीं है। क्लियर है? तो ये आपका फॉरवर्ड, ये प्रीमियम और डिस्काउंट के फॉर्मूले होते हैं जो कि इंपॉर्टेंट होते हैं। तो अगर कहा जाए तो ये जो पूरी थ्योरी है ना, वो क्या कहती है कि ये भी जो भी आपका फॉरवर्ड प्रीमियम है या जो भी आपका फॉरवर्ड डिस्काउंट है, जो भी प्रीमियम या डिस्काउंट जो भी है फॉरेन करेंसीज में, वो हमेशा इक्वल होना चाहिए किस चीज़ से, जो कंपनीज़ का इंटरेस्ट रेट है आपका उनके बीच में, दो कंपनी दो कंट्रीज़ के जो इंटरेस्ट रेट है उनके बीच में, उनके बीच के जो डिफरेंस है उसके बराबर होना चाहिए। क्लियर है? तो प्रीमियम और डिस्काउंट इतना ही हो कि जितना आपके डिफरेंस इंटरेस्ट रेट के डिफरेंस का गैप है, तो तब आपका क्या होगा, Interest Rate Parity होगा। अब इसी चीज़ को, इसी कॉन्सेप्ट को, कॉन्सेप्ट बस इतना सा दिमाग में रखना है कि भाई दो कंट्रीज़ का इंटरेस्ट रेट इक्वल होना चाहिए, उसके बीच का डिफरेंस हमेशा उतना ही रहे जितना कि आपके फॉरवर्ड और स्पॉट रेट के बीच का डिफरेंस हो। दोनों अगर इक्वल है तो समझिए कोई आर्बिट्रेज नहीं है, और इनका मेन फोकस यही कि कोई आर्बिट्रेज ना हो। आर्बिट्रेज का मतलब यही है कि आप यहाँ से यहाँ एक जगह खरीदे, दूसरी जगह इन्वेस्ट करके बस प्रॉफिट बीच में ना कमा पाएँ। आप यहाँ इन्वेस्ट करें, वहाँ इन्वेस्ट करें, बात आपको इक्वल ही आए। क्लियर है? इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं तो आपको बहुत क्लैरिटी आ जाएगी। सपोज करिए हम एक सिचुएशन रखते हैं, सिचुएशन क्या हो गई कि रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारा कितना है, थ्री परसेंट का है, ठीक है, और इंटरनेशनल मार्केट में मतलब डोमेस्टिक मार्केट में थ्री परसेंट का है और इंटरनेशनल मार्केट में ये रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, फाइव परसेंट का है, ठीक है। और फॉरवर्ड रेट कितना चल रहा है, one point two zero one one seven six, और वहीं स्पॉट रेट कितना चल रहा है, one point two two four five चल रहा है। क्लियर है? अब यहाँ पे हमको ये मानना है कि जो हमारा इन्वेस्टर है, इन्वेस्टर कहाँ का है, यूएसए का है, ठीक है, यूएसए का इन्वेस्टर है और उसके पास थाउजेंड यूरो पड़े हैं, ठीक है। मैं एक इन्वेस्टर हूँ मान लीजिए, और मेरी कंट्री कौन सी है, मेरी डोमेस्टिक मार्केट क्या है, मेरा यूएसए, यूएसए डोमेस्टिक मार्केट हो गया, और मेरे पास क्या है, थाउजेंड यूरो पड़े हुए हैं, करेंसी में थाउजेंड यूरो पड़े हुए हैं। तो अब ऐसे सिचुएशन पे मेरे पास क्या ऑप्शन है, मेरे पास दो ऑप्शन है भाई, एक तो मैं अपने डोमेस्टिक मार्केट में इन्वेस्ट कर दूँ, ठीक है, लेकिन है क्या मेरे पास, यूरो है, तो यूरो डोमेस्टिक मार्केट में इन्वेस्ट करना है तो पहले तो वहाँ पर कन्वर्ट करेंगे फिर जाके इन्वेस्ट, इन्वेस्ट कर पाएंगे। दूसरा, मैं यूरो को इंटरनेशनल मार्केट में ही कन्वर्ट इन्वेस्ट कर दूँ तो वहाँ पर एज इट इन्वेस्ट कर दें, लेकिन बाद में जब अपनी कंट्री में उसको जब हम कमा लेंगे, इन्वेस्टमेंट का टाइम पीरियड खत्म हो जाएगा, तो उस जो पैसा पाएंगे उसको तो अपनी कंट्री में लाने के लिए कन्वर्ट कर लेंगे ना, क्योंकि हम इस्तेमाल कैसे करेंगे, तो हम उसको तब कन्वर्ट करेंगे, कन्वर्जन तो करना करना है। तो इन, इनका ये होता है कि भाई एक्सचेंज, अगर आप इस तरह के किसी भी एक्सपोजर में हैं तो आपको एक्सचेंज रेट में तो आना आना पड़ेगा, चाहे आप शुरू में आए चाहे आप लास्ट में आइए, पर एक्सचेंज रेट में तो आपको आना पड़ेगा। तो मान लीजिए इस एग्जाम्पल में हमारे पास क्या है, उस इन्वेस्टर के पास, जो यूएसए का इन्वेस्टर जिसके पास थाउजेंड यूरो, उसके पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन क्या है कि वो होम इन्वेस्टमेंट करे। होम इन्वेस्टमेंट क्या मतलब वो यूएसए में इन्वेस्टमेंट करे, ठीक है।
तो अब क्या है कि मान लीजिए हमारा जो स्पॉट रेट हमें जो पता चला है वो क्या था, one point two two four five dollar, one point two two four five और कितना है वन यूरो का, मतलब एक यूरो अगर आपको आप देंगे तो आपको कितना डॉलर मिलेगा, आपको मिलेगा one point two two four five dollar मिलेगा। ये हमारा कन्वर्जन का रेट हो गया, एक्सचेंज रेट हो गया कि वन यूरो के बराबर इतना आपका डॉलर है, ठीक है। तो प्रैक्टिकली अगर मुझे अपनी कंट्री में इन्वेस्ट करना हो, मेरे पास थाउजेंड यूरो हैं, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, पहले उसको एक्सचेंज करना पड़ेगा, अपने थाउजेंड यूरो को डॉलर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, करेक्ट। तो मैं एक्सचेंज रेट में आ गई, एक्सचेंज रेट का एक्सपोजर हुआ हमारा। तो अभी हम क्या करेंगे, अपने थाउजेंड यूरो को इसी एक्सचेंज रेट पे, स्पॉट रेट जो चल रहा है उसी रेट पे हम कन्वर्ट कर लेंगे। तो thousand multiply by one point two two four five किया, मेरा अमाउंट कितना आ गया one thousand two hundred twenty four point five zero. तो मैंने अपने एक हज़ार यूरो को जब डॉलर में कन्वर्ट किया तो मेरे पास one thousand two hundred twenty four point five zero dollar मिल गए, ठीक है। थाउजेंड मल्टीप्लाई करके आप इस रेट से करेंगे, आपका ये आंसर आ जाएगा। तो मेरे पास अब कितने हो गए, इतने डॉलर हो गए। अब इस डॉलर को हम क्या करेंगे, इन्वेस्ट कर देंगे। तो रेट कितना था डोमेस्टिक मार्केट का, थ्री परसेंट का रेट था एक साल के लिए रेट था हमारा, तो हमने इन्वेस्ट कर दिया। और जब एक साल के बाद मेरा रिटर्न आया तो कितना रिटर्न आया, one thousand two hundred sixty one point two three. Is it clear? अब अगर आपको क्वेश्चन याद है तो क्वेश्चन में आपने क्या देखा था कि एक जगह डोमेस्टिक मार्केट का इंटरेस्ट था थ्री परसेंट का और इंटरनेशनल मार्केट का इंटरेस्ट था फाइव परसेंट का। इंटरेस्ट रेट में डिफरेंस है थ्री और फाइव में, उधर स्पॉट रेट और एक्सचेंज रेट में भी डिफरेंस था। और पैरिटी क्या कहती है, दोनों का डिफरेंस इक्वल होना चाहिए। तो हम ऐसे ही फाइव माइनस थ्री करके टू और इसका ऐसे डिफरेंस नहीं निकालते हैं, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे फैक्टर होते हैं ना, तो टाइम पीरियड भी बहुत बड़ा मैटर करता है, तो इसलिए इसका डिफरेंस इस तरह से कैलकुलेट नहीं किया जाता है। तो अब वो देखिए कैसे हम इसको इक्वालिटी की बात करते हैं कि हाँ ये IRP है कि नहीं, ये फॉरवर्ड रेट सही था कि नहीं, स्पॉट और फॉरवर्ड रेट का डिफरेंस सही था कि नहीं, और इंटरेस्ट का डिफरेंस दोनों इक्वल है कि नहीं। अभी हमें यहाँ इसी एग्जाम्पल से क्लियर हो जाएगा। तो पहला हमारा केस क्लियर हो गया कि हमने तीन परसेंट के रेट पर इन्वेस्टमेंट कर दी, क्लियर है, और हमें इतना रिटर्न मिल जाए। अब अगर Interest Rate Parity के हिसाब से हमारा फॉरवर्ड रेट रहा तो हम अगर इंटरनेशनल मार्केट में भी इन्वेस्ट करेंगे तो भी हमारा रिटर्न इतना ही आएगा। और अगर हमारा फॉरवर्ड रेट और स्पॉट रेट का डिफरेंस और इंटरेस्ट रेट का डिफरेंस इक्वल नहीं है, अलग-अलग है, तो हम अगर इंटरनेशनल मार्केट में जब इन्वेस्टमेंट करेंगे तो या तो हम इस जो भी हमने रिटर्न पाया है उससे कम पाएंगे या उससे ज़्यादा पाएंगे। क्लियर है? तब हमारा इक्वल रिटर्न नहीं आएगा। तो चलिए हम सेकेंड ऑप्शन को एनालिसिस करते हैं। सेकेंड ऑप्शन हमारे पास क्या था, इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट। तो सेम चीज़ थी, हमारे पास थाउजेंड यूरो था, उसको इंटरनेशनल मार्केट में हमें इन्वेस्ट करना है। क्लियर है? अब थाउजेंड यूरो इंटरनेशनल मार्केट में जब करें तो हम यूरो को यूरो में ही इन्वेस्ट कर रहे हैं प्रॉपर तरीके से, कोई कन्वर्जन नहीं करेंगे अभी हम, क्योंकि अपनी करेंसी में थोड़ी कर रहे हैं, हम एज it is कर दे रहे हैं। तो वहाँ का रेट कितना था, फाइव परसेंट का था साल भर का, तो हम क्या करेंगे, पाँच परसेंट पे साल भर के लिए इन्वेस्ट कर दिया।
अब साल भर के बाद हमें कितना पैसा आएगा, वन थाउजेंड का फाइव परसेंट निकाल के थाउजेंड में प्लस करेंगे तो एक साल के बाद जो मेरे पास पैसा आएगा वो कितना आएगा, वन थाउजेंड फिफ्टी यूरो आ जाएंगे, is it? एक साल के बाद आएंगे। अब जब एक साल के बाद मुझे वन थाउजेंड फिफ्टी यूरो मिलेंगे तो क्या मैं यूरो ही लेके बैठेंगे? नहीं, उस यूरो को हमें क्या करना होगा, कन्वर्ट करना होगा। किस में? डॉलर में कन्वर्ट करना पड़ेगा ना, क्योंकि हमारी करेंसी है क्या, डॉलर ही। तो या तो हम पहले करते या बाद में करते। तो अभी जब एक साल के बाद हम प्रॉफिट कमा लिए तब हम उसको क्या करेंगे, अपनी कंट्री की करेंसी में कन्वर्ट करेंगे। IRP कहता है कि आप चाहे पहले कन्वर्ट करो चाहे बाद में, मतलब फॉरवर्ड रेट पे करो चाहे स्पॉट रेट पे करो, आप कन्वर्ट करो और किसी भी रेट किसी भी कंट्री में इन्वेस्टमेंट कर दो, कहीं भी इंटरेस्ट कितना भी कमा के आओ, आपको एक्सचेंज करने के बाद उतना ही पैसा मिलना चाहिए, तभी रेट सही है और नहीं तो सही नहीं है। तो ये चीज़ इनका कहना था। तो अब हम यहाँ पे चेक करते हैं, हमें क्या पता है कि फॉरवर्ड का एक्सचेंज रेट कितना चल रहा है, one point two zero one one seven six एक यूरो का है। एक यूरो के बदले आपको इतना डॉलर मिलने वाला है। तो एक साल के बाद ये जो फॉरवर्ड एक्सचेंज रेट है उसी रेट पे तो हमको मिलने वाला है। तो चलिए हमने आज ही, क्योंकि साल भर के बाद हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा ना, सा-, एक साल के बाद जब हमें हमारे पास एक हज़ार पचास डॉलर आ जाएंगे तब हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो हम क्या करें, यहाँ पे हमने एक फॉरवर्ड बाय कर लिया एक साल के लिए ना, we buy a forward one year in a future exchange rate. हम फ्यूचर एक्सचेंज रेट में जाके एक साल का फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट बाय कर रहे हैं। और क्या रेट है, क्या इसी रेट पे जो रेट चल रहा था उसी रेट पे हमने फॉरवर्ड का जो रेट है उसी रेट पे हमने ये बाय कर लिया। क्लियर है? अब क्या होगा, एक साल के बाद हमारी जो थाउजेंड फिफ्टी के यूरो हैं उसको हमें डोमेस्टिक करेंसी में कन्वर्ट करना पड़ेगा, मतलब किसमें, डॉलर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तब हम कितना पाएंगे, तो थाउजेंड फिफ्टी मल्टीप्लाई बाई ये एक्सचेंज रेट, आपको देखिए अमाउंट कितना आया, one thousand two hundred sixty one point two three. Same amount आपने कमाया था जब आप इंटरनेशनल मार्केट में नहीं, आप जब अपने ही कंट्री में तीन परसेंट के रेट पे कमाते तब भी आपको यही पैसा रिटर्न मिल रहा था। आप देखेंगे आप सेम आंसर आया। कहने का मतलब क्या हुआ, साफ साफ दिख तो रहा था कि अगर हम अपनी कंट्री में इन्वेस्ट करेंगे तो तीन परसेंट कमाएंगे, हम इंटरनेशनल मार्केट में जाएंगे तो हम पाँच परसेंट का कमाएंगे, तो हम इंटरनेशनल मार्केट में इन्वेस्ट कर देते हैं, है ना। लेकिन देखिए जब आप एक्सचेंज रेट में आए और स्पॉट और फॉरवर्ड का जो रेट आपने डिटरमाइन किया गया था आपके मार्केट में, उसकी वजह से आप पाँच परसेंट में भी कमाएं तो आप लास्ट में आपके पास करेंसी कन्वर्ट होकर कितनी आई, उतनी ही आई जितनी आपको साल भर के बाद डोमेस्टिक मार्केट में क-, क-, आती, मतलब डोमेस्टिक मार्केट में इन्वेस्ट करते तो जितनी आती उतनी ही आई, one thousand two hundred sixty one point two three. इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे कोई आर्बिट्रेज का प्रॉफिट है क्या? नहीं है। आप चाहे होम इन्वेस्टमेंट करो, डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट करो या इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट करो, रिटर्न इक्वल ही रहेंगे। One thousand two hundred sixty one point two three ही आपको रिटर्न मिलेगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पे कोई भी आर्बिट्रेज नहीं है और रेट ऑफ जो रिटर्न है आपका इन्वेस्टमेंट का वो इक्वल है दोनों केसेस में, चाहे आप इंटरनेशनल करो चाहे आप, आप कहाँ पे करो, चाहे आप डोमेस्टिक मार्केट में करो। इसका मतलब ये, ये जो डिफरेंस दिख रहा था ना फाइव परसेंट का और थ्री परसेंट का रेट का, वो डिफरेंस किसने गायब कर दिया? वो डिफरेंस गायब कर दिया आपका स्पॉट और फॉरवर्ड रेट के रेट ने। तो यही IRP ने क्या कहा कि फॉरवर्ड और स्पॉट रेट का जो डिफरेंस है वो ऐसा होना चाहिए कि वो आपके दो कंट्रीज़ के इंटरेस्ट रेट का बीच का जो डिफरेंस हो उसके बराबर होना चाहिए, तभी कोई आर्बिट्रेज नहीं आएगा और आप एक सही तरीके से प्रॉफिट कमा पा, मतलब सही तरीके से बिजनेस होगा और एक्सचेंज रेट इक्वल कहलाएगा, सही एक्सचेंज रेट कहलाएगा। इसको निकालने के फॉर्मूले हैं। तो इंटरेस्ट रेट फॉर्म पैरिटी का फॉर्मूला क्या हो गया, फ्यूचर मतलब future forward rate, sorry forward rate equal to क्या, spot price multiply by one plus interest rate of domestic country divided by one plus interest rate of foreign currency. Clear है। अब यहाँ पे जो इंटरेस्ट लेते हैं वो फैक्टर में लेते हैं। मान लीजिए पाँच परसेंट का इंटरेस्ट है ना, तो वन प्लस फाइव परसेंट नहीं लिखेंगे, क्या लिखेंगे, वन प्लस फैक्टर करेंगे, फाइव डिवाइड बाई हंड्रेड तो जीरो पॉइंट जीरो फाइव लिखेंगे। तो क्या हो जाएगा, one plus zero point zero five मतलब वन पॉइंट जीरो फाइव, ये मतलब होता है इसका। तो one plus interest rate of domestic divide by one plus interest rate of foreign currency. Clear है। इसी फॉर्मूले को इस तरह से भी लिख सकते हैं कि forward divide by spot rate is equal to one plus interest rate of home currency और divided by one plus interest rate of foreign currency. Is it clear? तो फॉरवर्ड यहाँ पे क्या हो गया, अब देखिए वही जब आप सॉल्व करेंगे ना तो यही बन के जाएगा कि स्पॉट इक्वल को उधर जा रहा है, मल्टीप्लाई हो जा रहा है, ठीक है। तो इसीलिए अगर फॉरवर्ड रेट कैलकुलेट करना है, जैसे हमने अभी एग्जाम्पल में दिखाया ना कि फॉरवर्ड रेट कितना था, one point two zero one one करके था ना, ये फॉरवर्ड रेट अगर एक्चुअली हमको निकालना हो कि क्या रेट निकालें कि हमारा इंटरेस्ट रेट मतलब इक्वल रहे, डिफरेंस ख़त्म हो जाए, डिफरेंस से जो प्रॉफिट हो सकता था आर्बिट्रेजर को जो मिलता वो ख़त्म हो जाए, या हम अपने रिस्क को कम कम करें कि हम पाँच परसेंट में इन्वेस्ट करने के बाद भी एक्सचेंज रेट इतना डाउन हो जाए कि हमको कम रिटर्न आए, मतलब डोमेस्टिक से भी कम रिटर्न आ जाए, उस रिस्क को ख़त्म करने के लिए अगर हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट बाय करने जा रहे हैं तो किस रेट पे बाय करें कि हमारा इन डिफरेंस ना आने पाए, तो उसके लिए हम ये फॉर्मूला अप्लाई कर सकते थे, forward is equal to spot multiply, और ये रेट यहीं से निकलता है, आप कैलकुलेट करके देख लीजिएगा, स्पॉट रखिए और इंटरेस्ट रेट रखिए और फॉरवर्ड का जो अमाउंट आया उसको कैलकुलेट करेंगे, इसी फॉर्मूले से कैलकुलेट हो जाएगा। तो नोटेशन आपके सामने है, एफ मतलब फॉरवर्ड रेट, एस मतलब spot rate, interest rate of domestic currency या होम करेंसी और interest rate of foreign currency या फिर आपकी मतलब foreign currency in the sense वही है कि आपका दूसरी करेंसी जिस कंट्रीज़ की आपकी बात कर रहे हैं जहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं आप। क्लियर है। तो ये आपका होम करेंसी और फॉरेन करेंसी का हो गया। आई होप आपको इंटरेस्ट रेट पैरिटी का फॉर्मूला क्लियर होगा और इसी बेसिस पे सारे न्यूमेरिकल निकलते हैं। आर्बिट्रेज ना होने पाए, एक जगह से कम इन, लोग यही सोचते हैं कि कम इंटरेस्ट रेट वाले से बोरो करो और ज़्यादा इंटरेस्ट रेट वाले में जाके इन्वेस्टमेंट कर दो, प्रॉफिट कमा लो। ये प्रॉफिट आप ना कमाने पाएँ, इसी वजह से एक्सचेंज रेट ऐसा होना चाहिए कि दोनों के डिफरेंस को ख़त्म कर दे, इंटरेस्ट रेट के डिफरेंस को ख़त्म कर दे। Wish you all the best, thank you so much.